स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज के वीडियो में बात करेंगे दोस्तों Madhya Pradesh police constable recruitment test 2023 के लिए जो Admit Card है दोस्तों उसको हम कैसे डाउनलोड करेंगे। इस बार थोड़ा सा Admit Card निकालने के लिए कुछ बदलाव किए गए हैं व्यापम द्वारा, तो इसमें जो है कुछ अलग तरीके से जानकारी आपको मांगी गई है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है हम मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल की वेबसाइट पर जो है रीडायरेक्ट हो जाएंगे और यहाँ पर देखिए लेटेस्ट अपडेट में आपको यहाँ पर जो है टेस्ट Admit Card ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। या तो यहाँ पर देख सकते हैं Admit Card का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ से जाकर भी आप सीधे यहाँ पर जो है Admit Card अपना निकाल सकते हैं पुलिस कांस्टेबल भर्ती का। तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं सबसे पहले, तो यहाँ पर देख सकते हैं हम दोस्तों ये जो है टेस्ट Admit Card सर्च करने का ऑप्शन हमको यहाँ पर मिल गया है। तो यहाँ पर बताया गया है सबसे पहले जो है यहाँ पर कुछ निर्देश दिए गए हैं। तो एप्लीकेशन नंबर तेरह अंकों का यहाँ पर आपको डालना है, डेट ऑफ बर्थ उसके बाद फिल करनी है आपको D D M M Y Y के फॉर्मेट में। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको अपना विषय चुनाव करना है। यहाँ पर तो सबसे पहले बताया गया है नॉन टेक्निकल, गैर तकनीकी और तकनीशियन। अगर आपने तकनीशियन के लिए भरा है और नॉन टेक्निकल और टेक्निकल दोनों के लिए भरा है तो आप यहाँ पर जो है इसको सेलेक्ट करेंगे अपने आवेदन के हिसाब से। तो आपने अगर नॉन टेक्निकल सेलेक्ट किया है तो नॉन टेक्निकल आपको यहाँ पर देना है, और अगर आपने टेक्निकल यहाँ पर अप्लाई किया है, रेडियो ऑपरेटर के लिए अप्लाई किया है तो आप यहाँ पर टेक्निकल सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर आगे देख सकते हैं दोस्तों एक नई चीज़ और जुड़ी है। यहाँ पर बताया गया है कि फर्स्ट टू लेटर और mother name plus last four digit of your Aadhaar number. तो यहाँ पर क्या भरना है आपको, अपनी मम्मी का जो है उनके नाम का, जैसा आपने आवेदन में उनका नाम लिखा है उसके पहले दो अक्षर इंग्लिश के आपको यहाँ पर टाइप करने हैं। उसके बाद जो आपका आधार कार्ड होता है तो आधार कार्ड में जो सबसे आपके लास्ट जो चार अंक होते हैं वो डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चर फिल करना है। तो आइए आपको हम जो है एक Admit Card यहाँ पर डाउनलोड करके दिखाते हैं किस प्रकार से आपको निकालना है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो है हम हमारा जो है एप्लीकेशन नंबर फिल करेंगे। यहाँ पर दोस्तों देखिए हमने अपना जो है एप्लीकेशन नंबर फिल किया है। उसके बाद हम जो है हमारी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर फिल करेंगे। डेट ऑफ बर्थ दोस्तों D D M M Y Y के फॉर्मेट में यहाँ पर डालना है। पहले डेट आएगी, फिर उसके बाद मंथ आएगा और उसके बाद आपका जो है सन यहाँ पर आएगा आपकी डेट ऑफ बर्थ का। तो इस प्रकार से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर फिल करना है। अगला जो स्टेप है दोस्तों यहाँ पर आपको देखिए हमने जो है नॉन टेक्निकल के लिए यहाँ पर अप्लाई किया हुआ है फॉर्म, तो हम नॉन टेक्निकल पर यहाँ पर जो है सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद अगली जो स्टेप आती है दोस्तों यहाँ पर मदर मदर नेम के जो है टू लेटर हमको यहाँ पर लिखने हैं। तो हमारी मदर का जो नेम है उसके दो अक्षर हम लिखेंगे। तो हम जो है हमारी मदर के तो यहाँ पर दोस्तों हम हमारी जो है मम्मी का जो नाम है उसके जो है शुरू के दो अक्षर यहाँ पर टाइप करेंगे। उसके बाद जो है आधार के चार अंक यहाँ पर टाइप करेंगे। आधार जो है आपके पास आधार कार्ड अवेलेबल रहता है, उसके आप जो है चार अंक टाइप कर सकते हैं। यदि आप जब आप Admit Card निकाल रहे हैं और आपके पास आपका आधार नंबर नहीं है या आधार कार्ड नहीं है, तो आपको जो है अपना जो है एप्लीकेशन फॉर्म है, जो आवेदन है, उसमें जो है आखिरी में जो है उसमें जब आप आवेदन करते हैं तो जो उसका प्रिंट आउट आपको मिलता है तो उसमें जो है आपके आधार के चार अंक लिखे होते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं आधार क्रमांक हमारा यहाँ पर लिखा गया है। तो यहाँ पर देखिए बाकी जगह पूरा स्टार लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं आखिरी के जो चार अंक है दोस्तों यहाँ पर हमको शो कर रहे हैं। तो यहाँ से भी हम हमारे चार अंक जो है यहाँ पर जो है Admit Card निकालते समय यहाँ पर हम यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों हमने जो है यहाँ पर जो है चार अंक फिल कर दिए हैं हमारे आधार के। उसके बाद हमको यहाँ पर कैप्चर फिल करना है। तो दोस्तों जैसे ही हमने सर्च पर क्लिक किया तो जो भी हमारा जो Admit Card का डिटेल है यहाँ पर शो कर देगा। हमको जो है एग्ज़ाम की डेट यहाँ पर देखने को मिल जाएगी और साथ में जो है बाकी कोई भी चीज़ यहाँ पर हमको देखने को नहीं मिल रही। नीचे जो है लाल कलर से दोस्तों यहाँ पर एक निर्देश लिखा हुआ है, exam city will be displayed seven days before your exam date, you can download detail admit card seven days before your exam date. तो दोस्तों सात दिन पहले जो है हम जो है हमारा Admit Card यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे एग्ज़ाम की सिटी जो है यहाँ पर सात दिन पहले आपकी एग्ज़ाम डेट के सात दिन पहले यहाँ पर शो करेगी और उसके बाद ही आप यहाँ पर जो है अपना Admit Card निकाल सकते हैं। यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन दिया है, चाहे तो आप इसको जो है अपना डेट जो है एग्ज़ाम का उसको याद करने के लिए आप इसको प्रिंट कर सकते हैं, चाहे तो आप इसकी मोबाइल से फ़ोटो या स्क्रीनशॉट आप यहाँ से लेकर रख सकते हैं दोस्तों। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने जो मध्य प्रदेश पुलिस परीक्षा का जो Admit Card है इस प्रकार से यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं, अपने एग्ज़ाम की डेट यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं।